हेलो एवरिवन वेल्कम टू लॉड डिक्रिप्टिड आज के इस लेक्चर में हम बहुत ही क्रिस्ट और इजी वे में समझेंगे बहुत ही लेंडमार्ग जज्जमेंट केशवा नंदा बार्थी वर्सिस टेट ओफ केरेला इस लेंडमार्ग डिसीजन में सुप्रीम कोट ने बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन को जनम दिया था तो हुआ क्या था 1970 में केरेला में एक स्वामी थे हिंदू मनेश्टरी के तो केरेला गवर्मेंट दो नए लॉल आने के बाद ट्राय करती है कि उनसे उनके प्रॉपर से उनके फंडमेंटल राइट छीन सकते हैं तो इस इशू पे डिसाइड करते हैं सुप्रीम कोट ने बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन को जनम दिया इस केस को थर्टीन्थ जजिस की बेंच डिसाइड कर ली थी बहुत ही क्लोजली सेवन रिशो शिक्स की मजॉरेटी स सुप्रीम कोट ने हेल्ड करा कि जो पार्लेमेंट है उसके पास वाइट पावर्स है कि वो लॉज बना सकती है और उनको अमेंट भी कर सकती है लेकिन उनके पास इतनी पावर नहीं है कि वो डिश्ट्रोई कर दे बेसिक एलेमेंट्स और फंडमेंटल फीचर्स अफ दा democracy हमारे constitution का basic feature है जो हमसे कभी नहीं चीना जा सकता और उसके बिना हमारा constitution constitution नहीं रहेगा ऐसे ही जो बहुत ही major major basic rights है वो basic elements और fundamental features जो कभी नहीं चीता जा सकता हमसे वो हमारे basic structure doctrine के अंदर आएंगे और parliament को ये बावर नहीं है कि वो basic structure doctrine के अंदर जो subject आते हैं उसको change करे या amend करे और court ने held करा कि basic structure doctrine के अंदर क्या क्या आएगा वो facts to facts हर case पर decide करेगा Supreme Court ही बाद में अगर कुछ भी issue आता है वो decide करेगी कि ये जो subject matter है ये basic structure doctrine में आता है या पर नहीं आता तो judgment में article 13 clause 1 जो challenge इस case में उसको कहा कि parliament के पास power है कि वो amend कर सकता है fundamental rights लेकिन basic structure को नहीं amend कर सकता अब हमने ये तो देख लिया basic structure doctrine क्या है और किस reason से आई तो basically यहाँ पे एक politics चल दी थी इसके बाद का आप aftermath देखते हैं तो जैसी ही आया और Supreme Court ने government की powers को कम कर दिया तो इंद्रा गांदी की government ने इसको एकदब बिल्कुल अच्छे से नहीं लिया और 1973 में justice अजित नात राय जो की senior most judge भी नहीं थे उस time Supreme Court में लेकिन जो seven issue six में जो six judges थे ना जिनोंने दूसरा judgment दिया था ये उन में से एक थे तो इनको बाकी जो तीन senior most judges थे उनको super seat करते हुए इनको chief justice of India बना दिया जो की पहले history में ऐसा कभी नहीं हुआ है और फिर बाद में 42nd amendment भी लाई गई जिससे सारे के सारे जो basic section doctrine से रिक्षिसन लगाए है Supreme Court ने Parliament की powers पे उनको एकदम हटा दिया और law में लिख दिया कि parliament के पास power है कि वो कुछ भी amendment कर सकता है लेकिन फिर बाद में Supreme Court ने ऐसी laws को भी जैसे 39th amendment जो थी उसमें कहा था कि speaker, लोकसभा और president और vice president जो 39th amendment थी जो की emergency के time आई थी उसमें कहा था कि जो president, vice president और prime minister और speaker होगा लोकसभा का उसको Indian court scrutiny नहीं कर सकती मतलब उन में judicial review की power छीन लीती उनको कुछ नहीं बोल सकती लेकिन इसको इंद्रा नेरु गांधी वर्सिस नराज नारायन के case में भी unconstitutional held कराता है इस amendment को basic structure doctrine का concept लगात हो है तो basically supreme court ने held कर लिया कि judicial review की power basic structure doctrine में आती है और इसको नहीं छीना जा सकता ऐसी ही फिर यह basic structure doctrine को supreme court और बांगलादेश ने भी 1989 में exactly copy कर लिया और अपनी अनवर हुसें चौदरी वर्सिस बांगलादेश वाले case में incorporate कर लिया इस lecture के लिए इतना ही मैं उमीद करता हूँ आपको topic समझ में आया होगा और कोई भी अगर confusion है तो आप comment section है पोच सकते हैं अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe करें